Hello viewers, Zaika India का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही आसानी से बनने वाली बेसन की इडली और इसके साथ खाई जाने वाली चटनी की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। इडली का बैटर बनाने के लिए हम एक बोल में ऐड करेंगे 1 कप बेसन। बेसन हमने यहाँ पर छान कर लिया है। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप सूजी यानी कि रवा। अगर आपका रवा थोड़ा मोटा है तो आप इसे मिक्सी में क्रश करके इसमें ऐड कर सकते हैं। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे दही। तो देखिए हमने 1 कप बेसन और आधा कप सूजी के लिए थ्री बाई फोर्थ कप यानी कि पौना कप दही ली है। आधा कप पानी ऐड करके इन सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस बैटर में पानी कितना ऐड करना है वो बेसन की क्वालिटी पे डिपेंड करता है, तो आप आवश्यकता अनुसार इसमें पानी ऐड कीजिएगा। तो देखिए हमने सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ और Ingredients, जैसे कि 2 टीस्पून चीनी, 1 टीस्पून या फिर स्वाद अनुसार नमक और एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर। साथ ही में 2 चुटकी हींग ऐड कर देंगे और ऐड करेंगे हाफ टी स्पून अदरक का पेस्ट और हाफ टी स्पून छोटी हरी मिर्च का पेस्ट। 1 टेबलस्पून नींबू का रस ऐड करेंगे और इन सारी चीज़ों को बैटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर इडली के लिए बैटर बना लिया है। अब हम इसे कवर करके 10 मिनट के लिए रख देंगे। अब हम चटनी बनाएंगे। तो चटनी बनाने के लिए हमने मिक्सी जार में 1 कप हरा धनिया लिया है। तो हरे धनिए को आप इसकी डंडी के साथ लीजिएगा। साथ ही में इसमें ऐड कर देंगे 5 से 7 लहसुन की कलियां और 3 छोटी हरी मिर्च। अगर आपको थोड़ा कम स्पाइसी रखना है तो आप हरी मिर्च की क्वांटिटी कम कर दें। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून दालिये यानी कि भुने हुए चने। देखिए आप यहाँ पर दालिये यानी कि भुने हुए चने की जगह 1 टेबलस्पून बेसन की सेव भी ऐड कर सकते हैं। एक चौथाई टीस्पून नमक ऐड करेंगे। साथ ही में ऐड कर देंगे 2 टेबलस्पून दही और इन सारी चीज़ों को मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो सारे Ingredients को हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया। साथ ही में इडली की चटनी बनकर तैयार है। अब हमने इडली का मोल्ड लिया है, इसे हम तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे।
तो यहाँ पर बैटर को रखे हुए 10 मिनट हो चुकी है। इस स्टेज पर हम इसमें एक टीस्पून बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। देखिए, आप यहाँ पर बेकिंग सोडा की जगह इनो का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि हमें बेकिंग सोडा ऐड करना है, बेकिंग पाउडर नहीं। बेकिंग सोडा ऐड करने के बाद हम इस बैटर को ज़्यादा देर नहीं रखेंगे, इसलिए हमने पहले से तैयारियाँ करके रखी हुई है। यानी कि जिस मोल्ड में हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे उसे हमने पहले से ग्रीस करके रख लिया और इडली स्टीम करने के लिए हमने स्टीमर भी पहले से तैयार करके रखा हुआ है। तो इस बात का आप खास ध्यान रखिएगा। तो आप देख सकते हैं कि ये कितना फ्लफ़ी हो चुका है। बैटर की कंसिस्टेंसी हम बिल्कुल ऐसी रखेंगे और तुरंत हम इसे इडली के मोल्ड में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो हमने जो मोल्ड ग्रीस करके रखा हुआ था उसमें हमने सारा बैटर ट्रांसफ़र कर लिया। तो हमने यहाँ पर स्टीमर भी पहले से तैयार करके रखा हुआ है। इसमें हमने दो कप पानी ऐड करके पानी को अच्छे से बॉईल कर लिया। अब हमने इसमें इडली का मोल्ड रख दिया है और इसे कवर करके हम मीडियम फ्लेम पर 20 मिनट के लिए स्टीम करेंगे। हमने इडली को 20 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से स्टीम कर लिया। ये सही से बनी है कि नहीं, ये चेक करने के लिए हम इसके सेंटर में शार्प नाइफ़ डालकर देखेंगे। ये देखिए, ये बिल्कुल क्लियर है। इसका मतलब है कि इडली जो है वो अच्छे से स्टीम हो चुकी है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके स्टीमर में से इडली मोल्ड को निकाल लेंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लेंगे। तो हमने इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लिया है। अब हम किसी शार्प नाइफ़ की मदद से इसे मोल्ड में से निकाल लेंगे। तो देखिए कितनी स्पॉन्जी और जालीदार इडली बनकर तैयार हुई है। इसी तरह बाकी की इडली को भी हम मोल्ड में से निकाल लेंगे और फिर सर्व कर लेंगे। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।